Hello eleventh class students, आप ये वीडियो देख रहे हैं SANDIPANI HSS SCHOOL RAJODA के ग्रुप में और मैं हूं आपका chemistry टीचर नीलेश चौधरी। बच्चों, हमने पिछले वीडियो में ये चैप्टर स्टार्ट किया था जिसका नाम है chemical bonding and molecular structure. आज हम देखेंगे इसमें, अ, आगे बढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने वैलेंसी तक समझ लिया था कि कोई भी एटम जो होता है स्टेबल होने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन्स देता है या जितने लेता है, the number of electrons that any atom donate और gain in order to get stability is called its valency. ठीक है बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं इसी चैप्टर में और हम देखते हैं कि आगे कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे हमारे पास में। तो जो वैलेंसी हमने, अ, पढ़ा था वो होता था वैलेंस शेल से रिलेटेड। इलेक्ट्रॉन जो देना या लेना होता था, डोनेट और गेन करने का, वो होता है वैलेंस शेल से। और वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उन इलेक्ट्रॉन्स को हम बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर हमारे पास में तीन बातें आ गई, एक वैलेंसी हो गई, एक वैलेंस शेल हो गई। वैलेंस शेल किसे बोलेंगे हम, है ना, जो सबसे आउटर मोस्ट शेल होगी जिसमें इलेक्ट्रॉन आएंगे या जाएंगे, जिससे उस शेल को हम बोलते हैं वैलेंस शेल। और उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं that electrons are known as valence electrons. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम देखें तो हमारे पास में वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए। इसके बाद में हम ये देखते हैं कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन से, अ, किसी भी एटम की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज रिवील होती है, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज शो होती है, उन प्रॉपर्टीज को हम देखते हैं। तो देखिए, the number of valence electrons in an atom determines the properties of the atom. पहली चीज़ तो कि उसकी प्रॉपर्टी क्या होगी एटम की, वो किस टाइप के बॉन्ड बनाएगा, कितने बॉन्ड बना सकता है, कितने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर सकता है या फिर कितने इलेक्ट्रॉन्स गेन कर सकता है। ये जो प्रॉपर्टी शो, अ, डिटरमाइन होगी, डिसाइड होगी, वो डिसाइड करेंगे वैलेंस इलेक्ट्रॉन। दूसरा इसमें होगा the way that atom will bond chemically. Atom जो है वो कैसे केमिकल बॉन्ड बनाएगा, किस टाइप का केमिकल बॉन्ड बनाएगा, it is also determine by the number of valence electron. कि वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो डिटरमाइन करेंगे कि वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा, आयनिक बॉन्ड बनाएगा, है ना। तो ये चीज़ें इससे डिटरमाइन होगी, है ना। एक जनरल सा रूल है हमारे पास में कि जितने कम इलेक्ट्रॉन होंगे वैलेंस शेल में, है ना, तो एटम जो है वो उतना ही ज़्यादा रिएक्टिव होगा, उतना ही ज़्यादा एक्टिव होगा, है ना। Fewer number of the electrons in the valence shell, the more reactive will be the element.
अगली बात पे हम चलें। अब कोई भी एटम स्टेबल कब होता है? तो बच्चों हमने एक ऑक्टेट रूल के बारे में पढ़ा है कि जब आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं तो कोई भी एटम होता है वो स्टेबल हो जाता है, है ना। तो इस रूल को हम क्या बोलते हैं? Octet rule. Atom usually react in a way that make each atom more stable. When an atom has 8 electrons in the valence shell, it is stable. अगर सबसे बाहर वाली शेल, और उस शेल को हमने नाम क्या दिया है बच्चों? वैलेंस शेल। अगर वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, मतलब क्या हो गया? एटम बिल्कुल स्टेबल हो गया। अब उसको किसी से इलेक्ट्रॉन लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी को इलेक्ट्रॉन देने की ज़रूरत है। अब बात आती है कि कोई भी एटम बॉन्ड क्यों बनाता है किसी दूसरे एटम के साथ, है ना। हमने जब एच टू ओ के बारे में पढ़ा तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों आपस में बॉन्ड बनाते हैं। तो ये बॉन्ड बनाने का कारण होता है कि जो वैलेंस शेल है, वैलेंस शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट करने के लिए या तो वो इलेक्ट्रॉन लेगा देगा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा, है ना, कोवेलेंट बॉन्ड बना करके। तो इस तरह के जो बॉन्ड बनते हैं उन बॉन्ड में किसी भी तरीके से कोई भी एटम चाहता है कि उसका जो ऑक्टेट है वो ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, उसके जो बॉन्ड है वो सारे बॉन्ड बनने के बाद में आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन उसके पास में हो जाए, वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन उसके पास आ जाए। अब आठ इलेक्ट्रॉन करने के दो तरीके हैं। कोई भी एटम की अगर वैलेंस शेल है और सपोज उसके पास में छः इलेक्ट्रॉन है और उसको आठ इलेक्ट्रॉन करना है तो दो इलेक्ट्रॉन वो ले सकता है, या फिर ये पूरे के पूरे छः इलेक्ट्रॉन अगर किसी को दे देगा तो जो उसके पीछे वाली जो शेल है वो उसकी वैलेंस शेल हो जाएगी और उसमें एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाएंगे, है ना। क्योंकि वैलेंस शेल का ऐसा कोई पर्टिकुलर वैल्यू तो है नहीं हमारे पास में कि जो फोर्थ नंबर पे है या फिफ्थ नंबर पे है वो वैलेंस शेल है, है ना। अगर दो शेल है किसी एटम में और सेकंड शेल आउटर मोस्ट है, मतलब सेकंड शेल क्या हो गई हमारी, वैलेंस शेल हो गई, है ना। अगर किसी में पांच शेल है तो फिफ्थ शेल जो है वो हमारी वैलेंस शेल हो गई। अब फिफ्थ को अगर खाली कर दिया हमने, फिफ्थ शेल को हटा दिया, तो जो फोर्थ शेल हुई अब वो आउटर मोस्ट हो गई, तो फोर्थ शेल वैलेंस शेल हो गई हमारी। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से दो तरीके होते हैं, there are two ways in which any atom can complete its octet, either by donating the electron और either by accepting the electrons, है ना। ये दो तरीके हैं।
इलेक्ट्रॉन लेने या देने से उसका ऑक्टेट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब हम जनरल सी बात देखते हैं कि कोई भी अगर, अ, न्यूट्रल एटम है, एक इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम में क्या होता है बच्चों, हमेशा, अ, number of electrons is equal to number of protons, और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को ही हम क्या बोलते हैं, एटॉमिक नंबर बोलते हैं। तो atomic number is equal to क्या हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गया, है ना। फिर आप कहेंगे कि नहीं सर, आपने तो बताया है कि number of proton is called atomic number, है ना। तो एटॉमिक नंबर जो न्यू-, एटॉमिकली न्यूट्रल एटम जो रहता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बराबर होते हैं, है ना। तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल एटम की बात है, किसी आयन की हम बात नहीं कर रहे हैं अभी। अब हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जो है ये अलग-अलग एनर्जी लेवल में होते हैं, ये बात भी हमने पढ़ी हुई है, जिनको हम एनर्जी लेवल या शेल बोलते हैं। और हर शेल की एक फिक्स एनर्जी होती है, है ना। तो ये जो एनर्जी लेवल में, अ, आपने आउफबाउ प्रिंसिपल भी पढ़ा है, जिसके according electrons are filled according to increasing energy level, है ना। हमने पढ़ा है one S, two S, two P, three S, three P, four S, इस तरह से ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी हुई है पहले से। Now the electron shell determine how an atom behaves when it encounters other atom. अब ये जो शेल है, जिस शेल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, that shell will determine that how the atom will react और atom will behave when it will make the bond with other atom. कोई भी एटम किसी के पास जाएगा दूसरे एटम के पास में, तो वो किस तरह से बिहेव करेगा, किस तरह के एटम बना, किस तरह के बॉन्ड बनाएगा, ये डिपेंड करता है कि जो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है वो इलेक्ट्रॉन किस शेल में प्रेजेंट है, ये चीज डिटरमाइन करेगी हमारे शेल। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अपन। हाँ, इलेक्ट्रॉन जो है वो भाई हमारे इलेक्ट्रॉन इंक्रीजिंग लेवल से फिल हो गए, ये बात भी हमने देख ली है ना, कि पहले वन शेल में जाएँगे, उसके बाद में टू में जाएँगे, फिर थ्री में जाएँगे, और उसमें भी जो ऑर्बिटल्स है हमारे S orbital, P orbital, D orbital, इनमें इलेक्ट्रॉन्स फिल होंगे, है ना। The first shell can hold, अच्छा अब जो शेल है उन शेल्स की सबकी अलग-अलग कैपेसिटी है, कौन सी शेल कितने इलेक्ट्रॉन कैरी कर सकती है। तो देखो हमने इस तरह का बच्चों, अ, डायग्राम देखा हुआ है पहले, जो, अ, सेंटर में न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के अराउंड जो हमारी शेल्स हैं है ना, न्यूक्लियस के पास में, सबसे पास में जो शेल है वो फर्स्ट शेल हो गई हमारे, फिर सेकंड शेल, फिर थर्ड शेल। तो इन शेल्स की कुछ एक फिक्स कैपेसिटी है कि इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, जिसके लिए एक फॉर्मूला भी हमने देखा था। आ, फॉर्मूला था हमारा टू एन स्क्वायर कि कितने इलेक्ट्रॉन्स, ये एन जो है वो यहाँ पर हमारा नंबर ऑफ शेल्स है कि कितने, ये, कित, किस शेल की हम बात कर रहे हैं। बट यहाँ पर जो फर्स्ट शेल है बच्चों, उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है टू इलेक्ट्रॉन्स की, उसमें केवल एक ही ऑर्बिटल है, एस ऑर्बिटल, तो उसकी कैपेसिटी है टू इलेक्ट्रॉन्स की। और उसके बाद जितनी भी शेल्स है उसमें मिनिमम एट इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। एट है, फिर, अ, एटीन है, थर्टी टू है, है ना। जो भी शेल, सपोज यहाँ पर हम सेकंड शेल की बात करें तो क्या हो जाएगा हमारा two multiply by two to the power two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो सेकंड शेल में जो रहेंगे वो एट इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। अगर थर्ड की बात करें हम तो two multiply by three to the power two, three three ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे। बट रिमेंबर, अगर थर्ड शेल की कैपेसिटी हमारे एटीन इलेक्ट्रॉन्स की है, है ना, इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी एटीन इलेक्ट्रॉन की है, but remember if this one is the valence shell, अगर ये वैलेंस शेल है, सबसे बाहर वाली है, तो फिर इसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन एट ही होंगे, इसकी कैपेसिटी एट हो जाएगी फिर, है ना। और अगर एट कंप्लीटली फिल्ड हो गई that means वो स्टेबल हो जाएगा, है ना। अभी लड़ाई जो चल रही है वो इसीलिए तो चल रही है हमारी कि आठ इलेक्ट्रॉन पूरे होना चाहिए, या तो कोई मुझे दो या कोई मुझसे ले लो, है ना। तो वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसके अंदर ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। अगर, अ, सबसे आउटर मोस्ट शेल में सपोज, अ, फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, है ना, थर्ड शेल की कैपेसिटी जो है वो एटीन इलेक्ट्रॉन की है और इसके पास में इलेक्ट्रॉन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिफ्टीन है, तो ये फिफ्टीन इसमें प्रेजेंट नहीं रहेंगे, यहाँ पर एट होंगे और बाकी के जो सेवन है वो नेक्स्ट शेल में चले जाएंगे। और नेक्स्ट शेल जो रहेगी अब वो आउटर मोस्ट हो गई, उसमें सेवन इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। और हमारा जो ऑक्टेट रूल है वो कहता है कि सबसे बाहर वाली शेल में एट इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं या उससे कम होंगे, है ना। तो वो जो सबसे, अ, आउटर मोस्ट शेल से नेक्स्ट वाली हो जाएगी और वो वैलेंस शेल बन जाएगी फिर। तो ये हमारा कैपेसिटी ऑफ द शेल। चलिए आगे देखें हम इस तरह से, ये देखिए ये कुछ स्ट्रक्चर्स हैं हमारे पास में। हाँ, सेंटर में आपको प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दिखाई दे रहे हैं जो कलरफुल है, रेड कलर से और ब्लैक कलर से। और आउटर जो शेल्स बनी हुई है, इन शेल्स में जो ब्लू कलर के डॉटेड लाइंस है, this lines और this dots represent the electron and lines represents the energy levels. अब देखिए, पहले हमें हाइड्रोजन का दिया हुआ है, तो हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और एक स्पेस वहां पर खाली है। दो हो सकते हैं क्योंकि, अ, फर्स्ट शेल प्रेजेंट है, उसमें फर्स्ट एनर्जी लेवल और फर्स्ट शेल की कैपेसिटी है दो इलेक्ट्रॉन की, है ना। दूसरा दिया हुआ है कार्बन का, जिसका एटॉमिक नंबर है सिक्स। अब सिक्स एटॉमिक नंबर है तो दो शेल बन गई, दो शेल बनी तो जो सबसे स्टार्टिंग वाली फर्स्ट शेल थी जिसकी कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन की है, दो तो फर्स्ट में चले गए। इधर देखो एक फर्स्ट एंड सेकंड, ये दो इलेक्ट्रॉन। अब छह में से दो तो चले गए, बचे कितने, चार। तो उसकी जो नेक्स्ट है शेल या नेक्स्ट एनर्जी लेवल जो है, ये चार उसमें चले जाएंगे। तो देखो वन टू थ्री एंड फोर, अभी इनकी पेयरिंग नहीं हुई है ना, सिंगल ही चले गए चारों। नेक्स्ट हमारे पास में है एटॉमिक नंबर सेवन। अब सिक्स में चार चले गए थे, सेवन में पांच चले जाएंगे और पांचवा कहाँ जाएगा, फिर इसकी पेयरिंग में चला जाएगा। देखो अब पहले यहाँ पर ऊपर सिंगल अकेला था, बाद में यहाँ पर इसकी पेयरिंग भी हो गई और बाकी सब पूरे चार के चार वैसे के वैसे ही। ठीक है, एट का हम देखें तो फिर दो की पेयरिंग हो गई यहाँ पर, है ना। अब देखो, अ, दो तो यहाँ पर आ गए, बाकी दो चार और छः। अब फिर से दो की जगह इसके पास में खाली बच गई, जो कि एक यहाँ पर इसकी पेयरिंग हो सकती थी और एक इसकी पेयरिंग हो सकती थी, है ना। अब पास्ट टेंस में चले गए हम, हो सकती थी अगर ऐसा होता तो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, लेकिन ऐसा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि ऑक्टेट रूल कहता है कि नहीं, सबसे बाहर किसी भी एटम को आपको आठ इलेक्ट्रॉन देने होंगे तब भी जाकर के ये स्टेबल होगा। स्टेबल होगा मतलब शांत बैठेगा, शांत बैठेगा मतलब किसी से रिएक्शन नहीं करेगा, है ना। और जब ये नॉर्मली किसी से रिएक्शन नहीं करता है naturally, then we call that atom, that atom is stable. फिर उस एटम को हम क्या बोलेंगे? स्टेबल बोलेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये यहाँ पर हमारा वैलेंस शेल का कंसेप्ट क्लियर हुआ कि जो सबसे आउटर मोस्ट शेल है वो वैलेंस शेल, और उसमें मैक्सिमम उसकी जो कैपेसिटी है वो एट इलेक्ट्रॉन की। ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट रूल क्या कहता है हमें? Atoms tends to gain, lose और share electrons so as to have eight electrons, है ना। दो तीन बातें यहां पर देखो, <coughs> सॉरी, या तो वो एटम को गेन, इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लेगा, या इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर लेगा, या फिर दोनों नहीं करेगा तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेगा।
गेन करके, लूज करके या शेयरिंग करके वो किसी भी तरह से करना क्या चाहेगा, ये सब क्यों करेगा? ताकि उसको आठ इलेक्ट्रॉन मिल जाए सबसे बाहर वाली शेल में और उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे हमने कार्बन की बात देखी कि कार्बन के पास में आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन है। पीछे चले देख, पीछे देखें अपन थोड़ा सा, देखो ये है हमारे पास में कार्बन। कार्बन चाहेगा कि उसको एक दो तीन चार, चारों की पेयरिंग के लिए चार इलेक्ट्रॉन मिल जाए, है ना। तो क्या है, carbon would like to gain four electron, nitrogen would like to gain three electrons, क्योंकि नाइट्रोजन के पास में एक पेयरिंग तो है ऑलरेडी, है ना। तो दो चार और एक पाँच तो हो गए, उसको चाहिए छः सात और एक आठ, तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए। वो चाहेगा कि उसको तीन इलेक्ट्रॉन मिल जाए, तीन, तीन इलेक्ट्रॉन ले ले वो। Oxygen would like to gain two electrons, oxygen चाहेगी कि उसको दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए, एक इसके साथ में ये और एक इसके साथ में, उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कुछ पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग जो ब्लॉक्स होते हैं, जिन चार ब्लॉक्स में हमने पीरियोडिक टेबल को डिवाइड की है, उसमें से जो स्टार्टिंग के ऊपर ऊपर के हमारे एस ब्लॉक, बीच में डी ब्लॉक और फिर लास्ट में पी ब्लॉक, एफ ब्लॉक तो सबसे नीचे आ गया। तो उसके अकॉर्डिंग हम देखें कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स किन किन ग्रुप की शेल्स में कितने कितने होते हैं, है ना। फिर से बता दूं कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब वो इलेक्ट्रॉन जो कि वैलेंस शेल में प्रेजेंट है, और वैलेंस शेल वो शेल जो भी किसी भी एटम में सबसे बाहर की शेल है। ठीक है, तो देखो फर्स्ट और सेकंड ग्रुप की अगर हम बात करें, पीरियोडिक टेबल जब आपने देखी थी तो देखा था कि स्टार्टिंग में फर्स्ट और सेकंड जो दो ग्रुप थे उनको हम बोलते थे एस ब्लॉक एलिमेंट। अब उन दोनों में जो फर्स्ट ग्रुप था उसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक होता है सिर्फ, जिसमें हमें आ, सबसे ऊपर हाइड्रोजन मिलता है, फिर उसके नीचे लिथियम मिलता है, है ना, फिर सोडियम मिलता है, पोटेशियम मिलता है। तो उनमें जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन रहता है वो केवल एक होता है। फिर जो सेकंड वाला ग्रुप आता है हमारा, जो बेरिलियम से स्टार्ट होता है, बेरिलियम, मैग्नीशियम, क्रोमियम, तो इनमें जो सेकंड वाला ग्रुप में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन रहेगा वो दो रहेंगे, क्योंकि उसमें जो एस ऑर्बिटल है वो कंप्लीटली फिल्ड हो जाता है। अब उसके बीच में जो टेन ग्रुप्स होते हैं फ्रॉम थ्री टू ट्वेल्व, थ्री से लगा करके ट्वेल्व तक के जो ग्रुप हैं उसको हम बोलते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स।
इनमें जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे वो वन या टू हो सकते हैं। सबसे आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे वो या तो वन रहेगा या फिर टू रहेंगे। इसके बाद हम चलते हैं तो थर्टीन से लगा करके एटीन तक पी ब्लॉक है ना, थर्टीन जो स्टार्टिंग होता है हमारा बिल्कुल सबसे शुरुआत से पी ब्लॉक की सबसे स्टार्टिंग, उसमें जो एल्यूमिनियम वाला हमारा ग्रुप होता है उसमें हम देखें तो हमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है थर्टीन में मिलता है, बोरॉन वाले ग्रुप में थ्री, और फिर इसी तरह से बढ़ते जाते हैं कंटिन्यूसली, है ना। कार्बन ग्रुप में चार, नाइट्रोजन में पाँच, ऑक्सीजन में छः, हेलोजन। अब हेलोजन ग्रुप सेवनटीन है ना, पता है हमें कि सेवनटीन ग्रुप को हम हेलोजन ग्रुप बोलते हैं और एटीन ग्रुप को नोबल गैसेस ग्रुप बोलते हैं या जीरो ऑर्डर ग्रुप बोलते हैं। तो इसमें जो नोबल गैसेस है बच्चों, देखो नोबल गैसेस के पास ऑलरेडी वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो कितने हैं, देखो आठ हैं उनके पास ऑलरेडी। अब सर आपने तो कहा था कि जिसके पास आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं वो किसी से रिएक्शन नहीं करेगा, ना तो किसी से लेगा ना किसी को देगा, है ना, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन लेना देना करते किस लिए हैं, ताकि उनके पास आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए वैलेंस शेल में। अब यहाँ पर तो ऑलरेडी वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन है, तो ये कैसे लेंगे और कैसे देंगे, है ना। तो बिल्कुल सही बात है बच्चों कि जो नोबल गैसेस है उनको हम नोबल गैसेस बोलते ही इसलिए हैं कि वो किसी से रिएक्शन नहीं करती है इजीली। अगर हमें इनको रिएक्शन करवानी हो तो फिर हमें बहुत अलग कंडीशंस क्रिएट करनी पड़ती है, बहुत हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर, ये सारी बातें इसमें करवानी होती है। Normally these are the most stable element in the periodic table. जो नोबल गैसेस है, है ना, नोबल गैसेस में कौन कौन सी गैसेस आ जाएगी, अगर हम ऊपर से चलें तो हमारे पास में सबसे पहले helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब किसी से रिएक्शन नहीं करती है। इसमें से केवल जीनॉन जो है वो कुछ एक कंपाउंड बनाती है, वो भी अंडर दी स्पेशल कंडीशंस, है ना। बाकी सबके पास में, जीनॉन के पास भी है, सभी नोबल गैसेस के पास में जो लास्ट वैलेंस, वैलेंस शेल जो है, वैलेंस शेल में पूरे आठ इलेक्ट्रॉन है, that means उनका ऑक्टेट कंप्लीट है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखें अब हम। तो the octet rule हमारा आ गया, हमने देख लिया है कि इसमें आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए हमारा। Atoms tend to combine in such a way that they have eight electrons in their valence shell, giving them the same electron configuration as the noble gases, है ना। अब क्या हुआ कि जब बाकी सब एलिमेंट्स को पता चला कि नहीं, जो नोबल गैसेस है इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत अच्छा है, ये स्टेबल है, है ना। हम जब किसी के पास में कोई अच्छी चीज़ देखते हैं या किसी की अच्छी आदत देखते हैं तो हम चाहते हैं कि हम उसको एक्वायर कर लें। तो बाकी सब एलिमेंट ने देखा कि नहीं, नोबल गैसेस के पास का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो बहुत अच्छा है, इनको किसी से रिएक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, है ना, ना किसी से लेना ना किसी को कुछ देना। तो ये चाहते हैं कि हमारा भी इनके जैसा हो जाए। तो ऑक्टेट रूल ये कहता है कि each and every elements tends to acquire the noble gas electronic configuration. वो क्या करते हैं, वो चाहते हैं कि उनको ये नोबल गैसेस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिल जाए। इससे क्या होगा कि वो सब भी स्टेबल हो जाएंगे। तो ये सभी, लगभग सभी एलिमेंट्स पर अपना, अ, अप्लाई होता है और स्पेशली ये अप्लाई होता है कार्बन है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हेलोजन और जो मेटल्स है, सोडियम, मैग्नीशियम है, इन सब चीज़ों के केस में ये रूल बहुत अच्छे से अप्लाई होता है। अब देखो यहाँ पर कुछ हमें नोबल गैसेस के बारे में तो अपने देख लिया है, अभी देखा है और देख लेते हैं एक बार कि जो नोबल गैसेस है उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा होता है। देखो हीलियम है, हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन है, कॉन्फ़िगरेशन जो है वो वन एस टू है, है ना। सब एटीन ग्रुप के ही हैं पूरे, जितने भी अपने को यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ये सभी जो है किस ग्रुप को बिलोंग करते हैं, हमारे ग्रुप एटीन को। ये क्या हो रहा है, बोर्ड अपने आप कभी-कभी लाइन ड्रॉ कर लेता है, है ना। तो ये है हमारे एटीन ग्रुप के एलिमेंट, लेकिन इनका जो, अ, पीरियड है वो पीरियड अलग-अलग है, first period, second period, third period. तो, अ, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। तो सभी का जो लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर हम यहाँ पर देखें तो देखो two P six, three P six, four P six, five P six हो गया और यहाँ पर ये सिक्स पी सिक्स हो गया, है ना। और उसके पहले जो, अ, ये जो हमारे शेल को रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, तो उसके साथ के दो दो इलेक्ट्रॉन जो है वो उसी शेल के एस ऑर्बिटल में भी प्रेजेंट है। उसी शेल का एस ऑर्बिटल जिसकी कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन की है, दो इलेक्ट्रॉन उसमें प्रेजेंट है और छह इलेक्ट्रॉन उसके आगे के पी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है। तो जिस ग्रुप में है वो एनर्जी लेवल उसका फोर्थ ग्रुप में है, तो फोर्थ एनर्जी लेवल उसका वैलेंस एनर्जी लेवल है और उसका ऑक्टेट कंप्लीट है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ तक हमने समझा इसको कि किस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एटम की स्टेबिलिटी को अफेक्ट करता है, किस तरह से ऑक्टेट रूल किसी भी एटम को स्टेबल बनाने के लिए हेल्प करता है, और हर एटम ये चाहता है कि उसको जो नोबल गैसेस हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिल जाए। ठीक है बच्चों, thank you so much for watching this video in the group of SANDIPANI HSS SCHOOL RAJODA.